नमस्कार, कक्षा नौवीं वाले छात्र अपना हिंदी का त्रैमासिक परीक्षा का पेपर देख लीजिएगा। ये हमारा बिल्कुल रियल वाला पेपर है, तो आप सभी इस पेपर को पूरा याद कर लीजिएगा ताकि आप सभी हिंदी के पेपर में 75 में से 75 अंक लेकर आ जाए। और इस पेपर का समय 3 घंटे होने वाला है और आपको इस पेपर का संपूर्ण उत्तर इसी वीडियो में मिलने वाला है। तो सबसे पहले आप सभी इस वीडियो को आपके सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। इसके साथ ही आपको इस वीडियो को लाइक कर देना है। तो सबसे पहले आप सभी को यहाँ पर कुछ निर्देश दिए गए हैं, इनको पढ़ लीजिएगा। इनको पढ़ने के बाद इस पेपर का हमारा पहला प्रश्न दिया है, जिसमें सही विकल्प चुनकर उत्तर लिखना है, जो आपकी परीक्षा में 6 नंबर के पूछे जाने वाले हैं। पहला देख लीजिएगा, विभाव अनुभाव संचारी संयोगादृश्य निष्पत्ति, यह सूत्र किसका है? तो यह सूत्र किसका है ये आप सभी को बताकर लिखना है। तो पहले का उत्तर आप सभी लिख लीजिएगा, इसमें लिखना होगा ब वाला भरत मुनि का। दूसरा देख लीजिएगा, जो व्यक्ति अपनी किस्मत खुद रचते हैं उन्हें कहते हैं, तो उन्हें क्या कहते हैं ये आप सभी को बताकर लिखना है। तो दूसरे में करेक्ट आंसर आपको लिखना होगा अवला साहसी कहते हैं। तीसरा देख लीजिएगा, जूरी ने अपने बेलों को कहा भेज दिया था, तो कहां पर है आ, भेज दिया था ये आप सभी को बताना होगा। तो लिख लीजिएगा, तीसरे में आपको लिखना होगा बवला ससुराल में भेज दिया था। चौथा देख लीजिएगा, मृत्यु का तरल दूत किसे कहा गया है? तो मृत्यु का तरल दूत किसे कहा जाता है, कहा गया है, ये आप सभी को बताकर लिखना है। तो चौथे में करेक्ट आंसर आपको लिखना होगा आंवला, बाढ़ के पानी को। पांचवा देख लीजिएगा, रामचरित मानस है, तो रामचरित मानस कैसा है? तो इसमें आपको लिखना होगा अवला महाकाव्य है। छठा देख लीजिएगा, दो वर्णों के मेल से उत्पन्न विकार को कहते हैं, तो लिख लीजिएगा, इसमें आपको लिखना होगा द वाला संधि कहते हैं। दूसरा प्रश्न देख लीजिएगा, जिसमें रिक्त स्थानों की पूर्ति करके लिखना है, जो आपकी परीक्षा में 6 नंबर के पूछे जाने वाले हैं। पहला देख लीजिएगा, मेहमान को भोजन में सबसे ज्यादा क्या पसंद था? तो पहले में आपको लिखना होगा पापड़। पापड़ आपको पहले का उत्तर लिखना है, अपनी रफ कॉपी में लिख लीजिएगा, ठीक है। दूसरा आपका दिया है, अंतरिक्ष यान किसका मिला जुला रूप है? तो दूसरे में आपको लिखना होगा वायुयान। वायुयान आपको लिखना होगा दूसरे का उत्तर।
तीसरा देख लीजिएगा, संचारी भावों की संख्या कितनी है? तो तीसरे में आपको लिखना होगा तैतीस। चौथा देख लीजिएगा, वह तो पूर्णमासी के किसके समान है? तो चौथे में आपको लिखना होगा चाँद के समान है, चाँद आपको लिखना होगा चौथे का उत्तर। पांचवा देख लीजिएगा, कोयल को हरियाली डाली मिली और कवि को किसकी कोटरी? तो लगा लीजिएगा पांचवी में आपको लिखना होगा काल, काल की कोटरी मिली। छठा आपका दिया है समास कितने प्रकार के होते हैं? तो छठे में आपको लिखना होगा छह, छह आपको छठे का उत्तर लगाना है। तीसरा प्रश्न देख लीजिएगा, जिसमें रिक्त सॉरी सत्य अथवा असत्य बता के लिखना होगा, जो आपकी परीक्षा में छह नंबर के पूछे जाने वाले हैं। देख लीजिएगा आपका पहला दिया है मंगोलों का मुंह लाल होता है, तो बिल्कुल होता है, सत्य हो जाएगा। दूसरा आपका दिया है विचार विनिमय के माध्यम को भाषा कहते हैं, तो बिल्कुल कहते हैं, सत्य हो जाएगा। तीसरा आपका दिया है हीरा और मोती में गहरी दोस्ती थी, तो बिल्कुल यहाँ पर थी, सत्य हो जाएगा। सूरज का ब्याह एक कहानी है, तो बिल्कुल नहीं है, असत्य हो जाएगा। पांचवा आपका दिया है गांधी जी के अनुसार हमें अपनी बुनियाद पर कायम रहना चाहिए, तो बिल्कुल रहना चाहिए, सत्य हो जाएगा। छठा आपका दिया है शब्द के आगे जुड़ने वाले शब्दांश उपसर्ग कहलाते हैं, तो बिल्कुल कहलाते, सत्य हो जाएगा। चौथा प्रश्न देख लीजिएगा, जिसमें सही जोड़ी का मिलान करके लिखना है, जो आपकी परीक्षा में छह नंबर के पूछे जाने वाले हैं। सही जोड़ी का मिलान कर लीजिएगा, हथकड़िया, इसमें आपको लिखना होगा गहना। रात का तत्सम में लिखना होगा रात्रि। सम्माननीय में आपको लिखना होगा आदर योग्य। इंद्र का पर्यायवाची में आपको लिखना होगा सुरपति। बुद्धिहीन प्राणी में आपको लिखना होगा गधा। त्रिफला में आपको लिखना होगा तीन फलों का समूह। तो इस प्रकार से सही जोड़ी का मिलान हो जाएगा। पांचवा प्रश्न देख लीजिएगा, जिसमें इन प्रश्नों के उत्तर आप सभी को एक वाक्य में देने होंगे, जो आपकी परीक्षा में छह नंबर के पूछे जाने वाले हैं। पहला देख लीजिएगा, साहित्यिक पुरखे किसे कहा गया है? तो पहले में आपको लिखना होगा मुंशी प्रेमचंद को, लिख लीजिएगा। दूसरा आपका दिया है ज्ञान की तुलना किससे की गई है? तो दूसरे में आपको लिखना होगा हाथी से, हाथी से की गई है। तीसरा आपका दिया है बालू के सांपों में कौन सा अलंकार है? तो तीसरे में आपको लिखना होगा रूपक अलंकार, रूपक अलंकार आपको लिखना है। चौथा देख लीजिएगा, काव्य कितने प्रकार के होते हैं, उनके नाम आप सभी को बताकर लिखना है। तो लिख लीजिएगा काव्य दो प्रकार के होते हैं, कौन कौन से होते हैं लिख लीजिएगा, श्रव्य काव्य और दूसरा हमारा दृश्य काव्य हो जाएगा, ठीक है, दृश्य काव्य। और पांचवा देख लीजिएगा, कांजी होस का चौकीदार लालटेन लेकर आता था, तो किस लिए आता था ये आप सभी को बताकर लिखना होगा। तो पांचवे का उत्तर लगा लीजिएगा, हाजिरी लेने आता था। और छठा देख लीजिएगा,
विदेशी भाषाओं से आए शब्द क्या कहलाते हैं? तो इसमें आपको लिखना होगा विदेशज शब्द कहलाते हैं। लिख लीजिएगा अपनी रफ कॉपी में और पढ़ लीजिएगा।
अब आप सभी दो दो तीन तीन एवं चार चार नंबर के प्रश्न देख लीजिएगा। और हाँ, इन सभी के उत्तर आपको बता देंगे इस वीडियो के लास्ट में। तो छठा देख लीजिएगा, विश्व का सबसे बड़ा अंतरिक्ष संस्थान कहाँ है, ये आपको बताना होगा। अथवा देख लीजिएगा, मासिक वेतन को पूर्णमासी का चांद क्यों कहा गया है, इसके बारे में आपको लिखना है। सातवां आपका दिया है, भक्ति काल को स्वर्ण क्यों कहा जाता है, इसके बारे में आपको लिखना है। अथवा आपका दिया है, भक्ति काल के दो कवि एवं प्रत्येक की दो दो रचनाओं के नाम आप सभी को बताकर लिखना है। आठवां देख लीजिएगा, गांव को मरकट डिब्बी सा खुला क्यों कहा गया है, इसके बारे में आपको बताना है। अथवा आपका दिया है, हथकड़ियों को गहना क्यों कहा है, तो कवि ने हथकड़ियों को गहना किस कारण से कहा है, ये आप सभी को बताकर लिखना है। और यहाँ पर नौवां देख लीजिएगा, मुंशी प्रेमचंद के साहित्य की दो विशेषता आपको बताना है। अथवा आपका दिया है, मुंशी प्रेमचंद की कोई दो रचनाएं लिखते हुए हिंदी साहित्य में उनका स्थान बताना है। दसवां आपका दिया है, देशज जिसे देसी शब्द भी कहते हैं, कोई दो देसी शब्दों के नाम आपको बताना है। अथवा देख लीजिएगा, जिसमें संधि तथा समास में अंतर बताना होगा। ग्यारहवां आपका दिया, ग्यारहवें के बाद बारहवां प्रश्न देख लीजिएगा, किस घटना ने सालिम अली के जीवन की दिशा को बदल दिया था। अथवा आपका दिया है, कांजी होश में पशुओं की हाजिरी क्यों ली जाती थी, इसके बारे में आपको बताना है। तेरहवां आपका दिया है, निपात शब्द क्या है, इसके बारे में आपको लिखना है। अथवा आपका दिया है, निम्नलिखित शब्दों का संधि विच्छेद करके आपको लिखना है। चौदहवां प्रश्न देख लीजिएगा, चौदहवें के बाद आगे हम चलेंगे तो यहाँ पर पंद्रहवां प्रश्न मिल जाएगा, ठीक है, पढ़ लीजिएगा। और सोलहवां प्रश्न आपका दिया है, इसमें अलंकार की परिभाषा लिखना होगा उदाहरण सहित। और अतवे वाले प्रश्न में आप सभी को निपात शब्दों का प्रयोग करते हुए एक एक वाक्य बना के आपको लिखना है। सत्रहवां आपका दिया है, रस किसे कहते हैं, रस के अंगों के नाम बताना होगा। अतवे वाले प्रश्न में आप सभी को महाकाव्य और खंडकाव्य में अंतर बताना है।
और आप सभी देख लीजिएगा अठारहवां प्रश्न, इस प्रश्न में काव्यांश की संदर्भ प्रसंग सहित भावार्थ आपको लिखना है। तो इनके उत्तर भी आपको बता देंगे इस वीडियो की लास्ट में, ठीक है। और आप सभी देख लीजिएगा उन्नीसवां प्रश्न, इसमें एक गद्यांश आपको दिया है, गद्यांश को पढ़ना होगा। गद्यांश को पढ़ने के बाद आपको संदर्भ प्रसंग सहित वाक्य करना है। तो इनके उत्तर भी आपको बता देंगे इस वीडियो के लास्ट में। अब आप सभी देख लीजिएगा बीसवां प्रश्न, छोटा परिवार सुखी परिवार विषय पर एक अनुच्छेद आपको लिखना है। अतवी वाले प्रश्न में क्या करना होगा, कक्षा में अपने प्रिय मित्र, अपने दोस्त से पढ़ाई से संबंधित संवाद आपको लिखना है। इक्कीसवें प्रश्न में आप सभी को एक गद्यांश दिया है, इस गद्यांश को पढ़कर इसके नीचे लिखे प्रश्नों के उत्तर आपको यहाँ से देना है। जैसे कि आपका पहला प्रश्न दिया जिसमें शीर्षक आपको बताना होगा, तो शीर्षक लिख लीजिएगा, शील युक्त व्यवहार मनुष्य की प्रकृति, ठीक है, ये आपको लिख देना है यहाँ पर, शील युक्त व्यवहार मनुष्य। और दूसरा आपका दिया है शील युक्त व्यवहार की क्या विशेषता है, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक आपको लिख देना है, ठीक है। और तीसरा देख लीजिएगा, उपयुक्त गद्यांश का सारांश आपको लिखना है, सार आपको निकाल कर इसमें से लिख देना है। अथवा देख लीजिएगा इसमें भी आपको सेम वही करना है जैसे कि हमने ऊपर वाले प्रश्न में बताया है। और बाईसवें प्रश्न में क्या करना होगा, अपने कक्षा शिक्षक को अर्ध दिवस मतलब आधे दिवस के लिए अवकाश हेतु आवेदन पत्र आपको लिखना होगा। और अतवी वाले प्रश्न में आप सभी को एक पत्र लिखना है। और तीसरे प्रश्न में आप सभी को किसी एक विषय पर रूपरेखा सहित एक निबंध लिखना है। अब मैं इस पेपर का full solution आप सभी को बता देता हूं। जैसे कि हमने आप सभी को क्वेश्चन नंबर एक से लेकर पाँच तक के उत्तर पहले बता दिए थे, अब आप सभी छह से लेकर तेईस तक के उत्तर देख लीजिएगा, ठीक है। तो ये हमारा छठे प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। छठे के बाद आगे हम चलेंगे तो ये हमारा छठे प्रश्न का अतिरिक्त उत्तर यहाँ से मिल जाएगा, ठीक है, पूरा देख लीजिएगा। और इसके साथ ही आप सभी को सातवें प्रश्न का उत्तर यहाँ से मिल जाएगा, ठीक है। सातवें के बाद आगे हम चलने वाले तो आप सभी को सातवें प्रश्न का अतिरिक्त उत्तर यहाँ से मिल जाएगा। इसके साथ ही आप सभी देख लीजिएगा आठवें प्रश्न का उत्तर। आठवें के बाद आगे हम चलने वाले हैं तो आठवें का अतिरिक्त उत्तर यहाँ से मिल जाएगा, ठीक है। और आप सभी को नौवें प्रश्न का उत्तर यहाँ से मिल जाएगा। नौवें के बाद आगे हम चलेंगे तो आप सभी को नौवें प्रश्न का अतवे का उत्तर यहाँ से मिल जाएगा। इसके साथ ही आप सभी देख लीजिएगा दसवें प्रश्न का उत्तर। दसवें के बाद आगे हम चलने वाले तो आप सभी को दसवें का अतवे का उत्तर यहाँ से मिल जाएगा, जिसमें संधि तथा समास में अंतर बताकर लिखना है। और आप सभी देख लीजिएगा ग्यारहवें प्रश्न का उत्तर। ग्यारहवें के बाद आगे हम चलने वाले तो आप सभी को बारहवें प्रश्न का उत्तर मिल जाएगा। बारहवें के बाद आप सभी देख लीजिएगा बारहवें प्रश्न का अतवे का उत्तर। और आगे हम चलेंगे तो आप सभी को तेरहवें प्रश्न का उत्तर मिल जाएगा। तेरहवें के बाद आगे हम चलेंगे तो आप सभी को तेरहवें प्रश्न का अतवे का उत्तर यहाँ से मिल जाएगा, ठीक है। संधि विच्छेद करना होगा आपको। और चौदहवें प्रश्न का उत्तर आपको दिया, चौदहवें के बाद आगे हम चलेंगे तो आपको चौदहवें प्रश्न का अतिरिक्त उत्तर यहाँ से मिल जाएगा, ठीक है। और पंद्रहवें प्रश्न का उत्तर आपको यहाँ से मिल जाएगा। पंद्रहवें के बाद पंद्रहवें का अतिरिक्त उत्तर आपको यहाँ से मिल जाएगा। और सोलहवें का आंसर आपको यहाँ पर दिया, सोलहवें के बाद सोलहवीं का अतवे का उत्तर आपको दिया है, ठीक है। और सत्रहवें का उत्तर आपको मिल जाएगा, सत्रहवें के बाद अट्ठारहवें का उत्तर, सॉरी यहाँ पर सत्रहवें का अतवे का उत्तर यहाँ से मिल जाएगा, जिसमें महाकाव्य तथा खंडिकाओं में अंतर बताना है। और अट्ठारहवें प्रश्न का उत्तर आपको यहाँ से मिल जाएगा, अट्ठारहवें के बाद अट्ठारहवें का अतवे का उत्तर देख लीजिएगा और उन्नीसवें का उत्तर आपको यहाँ से मिल जाएगा, उन्नीसवें के बाद बीस, उन्नीसवें का अतवे का उत्तर यहाँ से मिल जाएगा, ठीक है। और आपको क्या करना है, बीस, इक्कीस, बाईस और तेईस, इनके उत्तर आपको अपनी किताब से देखकर लिख लेना है, याद कर लेना है, ठीक है। मिलते अगले वीडियो में।